हेलो हेलो हेलो, कोई कोई मुझे सुन सकता है? प्लीज प्लीज सुनिए।
पीसीआर कंट्रोल रूम एक सौ छियानवे एक सौ सतानवे ध्यान दे।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। दवाइयों की दुकान पर नशीली दवाइयों का कारोबार, और वो भी बड़े पैमाने पर। लेकिन जब तक कोई कार्रवाई ऐसे कारोबारियों के खिलाफ नहीं होती, गुनाह का ये खेल जारी रहता है। लेकिन इस बार खेल का भांडा फूट गया। दरअसल Ajmer के कुछ इलाकों में इस तरह की नशीली दवाइयों का कारोबार चल रहा था और यही कारोबार Ajmer police के लिए परेशानी भरा बन रहा था। लेकिन इस बार police ने Prerna नाम से एक मुहिम शुरू की, जिसके तहत किया गया ऑपरेशन। चलिए आपको बताते हैं कि आखिर क्या था ये ऑपरेशन और फिर कैसे की police ने अपनी कार्रवाई। रिपोर्ट Ajmer से। कहते हैं कि नशा वो है जिसकी किसी को एक बार लत लग जाए तो फिर उससे छुटकारा पाना आसान काम नहीं। लेकिन अगर यही नशा आम दवाइयों की दुकानों पर मिलने लगे तो फिर ये गुनाह भी हो जाता है। और कुछ इसी तरह का खेल Ajmer में भी लंबे अरसे से खेला जा रहा है। चंद रुपयों के लालच में Ajmer के कुछ मेडिकल स्टोर्स पर नशे की वो दवाइयां खुलेआम बेची जा रही हैं, जिन्हें खरीदने के लिए पूरी प्रक्रिया अपनानी पड़ती है। लेकिन इस बार Ajmer police ने एक उस कार्रवाई को अंजाम दिया जिसके खुलासे के बाद हर कोई हैरान रह गया। कुछ दुकानों पर police ने ड्रग कंट्रोलर को साथ लेकर जब छापामार कार्रवाई की तो हैरान करने वाली तस्वीरें सामने आई।
आज लगभग तीन बजे मुखबिर के द्वारा सूचना मिली थी कि श्री खंडेलवाल एजेंसी वाले गोविंद नारायण जी अल्प्राजोलम टेबलेट बिना बिल के लाकर बिना बिल ही बेचते हैं और तीन चार गुना कीमत में बेचते हैं। एक डम्मी कैंडिडेट बना के भेजा, उन्होंने उसको बेचा और बेचते उनको पकड़ा गया है और वो कार्रवाई चालू है।
कितनी में दवाइयाँ
अभी चल रही कार्रवाई, वो लगभग पंद्रह बीस हज़ार की है, लेकिन एन डी पी एस का केस बनेगा उसको। ये नशे में काम आती है, नशे के बच्चों के आजकल खूब मीडिया में भी चल रहा है कि भाई छोटे बच्चे हैं वो नशे का इस्तेमाल करते हैं, इसी तरह से ये नशे में यूज होती है।
किसी को पकड़ा भी है सर?
आगे एक आदमी पकड़ा है, उसको डिस्क्लोज नहीं कर सकता, अभी आगे जांच चालू है।
पता चला है कि Ajmer में एल्फ्राजोल नाम की दवा का कई लोग नशे के लिए इस्तेमाल करते हैं। माना जा रहा है कि ये वो दवा है जो नींद के लिए इस्तेमाल की जाती है और आम लोग इसे अपने नशे का जरिया भी मानते हैं। लेकिन इस बार police ने पूरे मामले से पर्दा उठा दिया। पहले अपना जाल फैलाया, मुखबिरी कराई और ग्राहक भी बनाया, जिसके बाद police अपने मिशन में कामयाब भी हो गई।
दरअसल police ने बोगस ग्राहक भेजकर मेडिकल की दुकान से पाँच सौ टैबलेट बरामद की। दुकानदार से पूछताछ की गई तो राज खुला कि विमला मार्केट में खंडेलवाल होलसेल दवा विक्रेता से उसने ये टैबलेट्स खरीदी थी। police ने मेडिकल की दुकान के मालिक को ग्राहक बनाकर खंडेलवाल होलसेल दवा विक्रेता की दुकान भेजा, जहां करीब पच्चीस से तीस हजार बाजार मूल्य की टैबलेट्स police ने बरामद की।
ये क्लॉक टावर एरिया है। इससे पहले रामगंज एरिया के अंदर महावैष्णव मेडिकोज है, वहाँ पे हमने बॉक्स ग्राहक जो ड्रग इंस्पेक्टर है, ए डी सी हैं, उन सर के कहे अनुसार एक नेतृत्व में एक लड़के को भेजा बॉक्स ग्राहक बना करके, और वहाँ पे अल्प्राजोलम की लगभग पाँच सौ टेबलेटें हैं वो वहाँ से बरामद हुई और उन्होंने बिना पर्ची के, डॉक्टर की पर्ची के, और वो जो टेबलेट दी। उसके बाद में उसके उसे जब पूछताछ की तो उसने बताया कि यहाँ पे क्लॉक टावर एरिया के अंदर खंडेलवाल मेडिकोज है, वहाँ से मैं लेके आया हूँ। वहाँ से इसको लड़के को दोबारा यहाँ भेजा कि तू दोबारा जा कर के खरीद कर, तो यहाँ से जब आया तो उसको दोबारा खरीद की, तो उसके बाद में ये स्टॉक चेक किया गया और आगे कार्रवाई जारी है।
बहरहाल police का ऑपरेशन Prerna अभी और कौन से राज खोलता है और Ajmer में नशे के कारोबार करने वालों पर किस तरह से शिकंजा कसा जाता है, ये देखना भी दिलचस्प होगा। फर्स्ट इंडिया के लिए Ajmer से प्रियांक शर्मा की रिपोर्ट। और अब खबर श्री गंगानगर से, जहां जवाहर नगर थाना police को उस वक्त बड़ी कामयाबी मिली जब कार लूट के मामले में गिरफ्तार दो आरोपियों ने अंतर्राष्ट्रीय सीमा से हीरोइन तस्करी के मामले भी स्वीकार कर लिए। एस पी राहुल कोटकी के मुताबिक दो हज़ार तेरह में लूटी गई कार के आरोपी से जब पूछताछ की गई तो उसने पाकिस्तान के कुख्यात हीरोइन तस्कर इम्तियाज से अपने संबंध स्वीकार किए। हीरोइन तस्करी के कई मामलों पर अपनी चुप्पी भी तोड़ी। एस पी राहुल कोटकी के मुताबिक अंतर्राष्ट्रीय हीरोइन और हथियार तस्करों से संबंध उजागर होने के बाद आरोपियों से बी एस एफ के साथ खुफिया एजेंसियां भी पूछताछ में जुटी है। गौरतलब है कि हाल ही में जवाहर नगर थाना police कुख्यात अपराधी गुरजंट सिंह और रिशपाल को वर्ष दो हज़ार तेरह में श्रीगंगानगर के एक डॉक्टर से कार लूटने के एक मामले में पंजाब की जेल से प्रोडक्शन वारंट पर लेकर आई थी।
पूछताछ कर रहे हैं गुरजंट सिंह उर्फ भोलू और दाना उर्फ रिचपाल, इनको प्रोडक्शन वारंट से पंजाब से हम लाए थे और इनसे यानी अभी हाल ही में जो चोरी, एक गाड़ी चोरी भी हुई थी अपने यहाँ, गाड़ी उठा के ले गए थे लूट के इरादे से, तो उसके संदर्भ में भी इनसे पूछताछ की गई है और हमें उम्मीद है कि इससे और भी वारदातें जो है उससे खुलासा होने की संभावना है। कि
अलवर के जी आर पी थाना अंतर्गत रेलवे जंक्शन पर एक महिला के गले से बदमाश चैन तोड़कर भाग गए। महिला हरसोली जाने के लिए इंटरसिटी एक्सप्रेस में बैठ रही थी। उसी दौरान भीड़ में बदमाशों ने महिला के गले से चैन तोड़ ली। महिला ने इसकी शिकायत जी आर पी police में की। police मामले को लेकर महिला की रिपोर्ट दर्ज कर ली है और मामले की तफ्तीश में जुटी है। और डायल हंड्रेड में आज फिलहाल इतना ही, लेकिन रहें सचेत और खबरदार। गुनाह की हर दस्तक को पहचानें और करें डायल हंड्रेड। नमस्कार।
हेलो, कोई कोई मुझे सुन सकता है? प्लीज़ प्लीज़ सुनिए।
पीसीआर कंट्रोल रूम एक सौ छियानवे एक सौ सतानवे ध्यान दे।